नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel objective centre पर। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पर हमारा LMRC maintainer electrical exam 2016 साल पेपर है ये, जिसका एग्ज़ाम हुआ था 16 मार्च 2016 को। ये हमारा इलेक्ट्रीशियन का है, यूपी मेट्रो रेल कॉरपोरेशन का ऑफिशियल पेपर। तो आइए उसे हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो टेक्निकल एप्टीट्यूड है, इसमें पहला क्वेश्चन है, what does BIS stand for. BIS का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड होता है। तो यहाँ पर इसका B sorry C answer correct हो जाएगा, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड होता है बीआईएस का फुल फॉर्म। यहाँ पे हम जल्दी जल्दी देख लेते हैं क्योंकि ये पूरा पेपर है, तो आप लोग सोल्यूशन देख सकते हैं क्योंकि इसके नीचे दिया गया है सब कुछ। दूसरा क्वेश्चन है कि विद्युत लाइन में स्विच कौन से तार पर लगाया जाता है? ऑप्शन है अर्थ, फेज, न्यूट्रल नहीं लगाया जाता है। फिर देखिए जो विद्युत लाइन में स्विच कौन से तार पर लगाते हैं हम लोग, तो वो तार रहता है हमारा फेज पे लगाते हैं। यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है, CO2 अग्निशामक निम्नलिखित में से किस प्रकार की अग्नि को बुझाने के काम आता है? तो जो CO2 अग्निशामक यंत्र होता है, इससे जो आग बुझाई जाती है वह क्लास बी और क्लास डी की आग बुझाई जाती है। क्लास बी के अंतर्गत जो आग आती है वह हमारा द्रवों से लगी हुई आग आती है और क्लास डी के अंतर्गत धातुओं और इलेक्ट्रिक से लगी हुई आग आती है। चौथा क्वेश्चन है यहाँ पर कि विद्युत कार्य में निम्न में से कौन सा एक कुचालक के समान कार्य नहीं करता है? तो कुचालक के समान जो कार्य नहीं करता है वो रहता है हमारा नरम लोहा। नरम लोहा जो होता है यह हमारा सुचालक होता है। तो यहाँ पर इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। और जबकि एबोनाइट, बैकेलाइट और अभ्रक जो होते हैं यह कुचालक का कार्य करते हैं। अब है Ohm law can be used for. Ohm law किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तो ओम लॉ जो होता है यह प्रयोग किया जाता है रेक्टिफायर युक्ति के लिए, यानी कि ए रेक्टिफायर डिवाइस। इसके बाद है यहाँ पर what will be the value of I five in the given circuit. तो आपको पता होगा आने वाले ये जो नोड है, नोड की तरफ आने वाली धाराओं का योग इक्वल टू नोड से दूर जाने वाली धारा का योग बराबर होता है। तो यहाँ पर देखिए आने वाला और जाने वाले का अगर बात करें तो आने वाली हमारा एक हो गया, ये हमारा दो हो गया, यानी कि पाँच हो गया, पाँच ये दस हो जाएगा पंद्रह। तो पंद्रह हमारा आने वाला है, जाने वाला कितना है चार है, तो चार घटा देंगे तो पंद्रह में से चार जाएगा ग्यारह, यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो ग्यारह यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी दिख रहा है तो बी करेक्ट हो जाएगा।
सातवां क्वेश्चन है, a closed and complete path for flow of electric current is known as. विद्युत धारा प्रवाह के लिए तैयार किया गया बंद एवं पूर्ण मार्ग क्या कहलाता है? तो ये जो पूर्ण मार्ग होता है ये हमारा सर्किट यानी कि परिपथ कहलाता है। एट नंबर क्वेश्चन है, average value of current in AC circuit with respect to its RMS value is always. धारा का औसत मान जिसके आरएमएस मान से सदैव क्या होता है? तो धारा का औसत मान उसके आरएमएस मान से जो होता है वह हमेशा कम होता है, यानी कि लेस यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नौवां क्वेश्चन कह रहा है, इन ए आरएल सर्किट, एक आरएल परिपथ में क्या होता है? तो एक आरएल परिपथ में होता है आपका current lags behind voltage by 90 degree, धारा विभव से 90 डिग्री पश्चवर्ती होती है। इसके बाद 10 नंबर का क्वेश्चन है, form factor of sinusoidal wave is. जो साइनोसॉइडल तरंग होता है उसका फॉर्म फैक्टर का मान कितना होता है? तो इसका जो फॉर्म फैक्टर का मान होता है यह जीरो दशमलव सात जीरो सात गुणे मैक्सिमम वैल्यू बटे जीरो दशमलव छः तीन सात गुणे मैक्सिमम वैल्यू होता है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यही होता है। ग्यारह number question, according to the I S code the colour of earthing wire is. तो जो अर्थिंग वायर का कलर होता है आपको भी पता होगा यह कैसा होता है, तो ग्रीन होता है, क्योंकि इसे हम ग्राउंड से देखिए ग्राउंड करते हैं तो जो ग्राउंड कहते हैं उसका ग्राउंड के लिए हम लोग पहला अक्षर जो लिखते हैं जी लिखते हैं, तो जी से ग्राउंड, जी से ग्रीन, ऐसे आप लोग इसे रट सकते हैं। Time based signal in a C R O is. C R O में टाइम बेस्ड सिग्नल क्या होती है? तो सी आर ओ सिग्नल जो होता है टाइम बेस्ड सिग्नल होता है, इसका जो यहाँ पर आएगा saw tooth wave of high frequency, यानी कि उच्च आवृत्ति की सा टूथ तरंग होती है। तेरह नंबर क्वेश्चन है, no signal condition of a transistor infer infers that. Transistor की शून्य सिग्नल स्थिति का अर्थ क्या है? तो देखिए ट्रांजिस्टर की शून्य सिग्नल स्थिति का जो अर्थ होता है वो रहता है कि सिग्नल वोल्टेज is zero, यानी कि सिग्नल वोल्टेज शून्य है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, conventional flow of current in a PNP transistor is from. तो पीएनपी ट्रांजिस्टर में धारा का प्रवाह कैसे होता है? पीएनपी ट्रांजिस्टर जो होता है उसमें जो धारा का प्रवाह होता है वह इमीटर टू बेस होता है, यानी कि उत्सर्जक से आधार की तरफ होता है। Frequency of a oscillator circuit is expressed as. किसी दोलित्र परिपथ में आवृत्ति ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है? तो इसके लिए जो फार्मूला यूज किया जाता है वो फार्मूला रहता है F equal to one by two pi under root L C होता है। यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। Maximum frequency of a class B power amplifier is. तो वर्ग बी प्रकार के जो पावर प्रवर्धक होते हैं उसकी अधिकतम दक्षता कितनी होती है? तो इसकी जो अधिकतम दक्षता होती है साढ़े अड़सठ परसेंट होती है, seventy eight point five percent. सत्रह नंबर क्वेश्चन है, which of the following is a limitation of a crystal oscillator.
तो एक क्रिस्टली दोलित्र की जो सीमा होती है वो कौन सी होती है? तो ये होता है आपका लो आउटपुट, यानी कि निम्न आउटपुट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। Terminals of S C R R, S C R के टर्मिनल कौन कौन से होते हैं? तो एस सी आर के जो टर्मिनल होते हैं वह आपका एनोड, कैथोड और गेट होते हैं। तो यहाँ पर इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, a device with combined properties of thyristor and transistor is. विद्युतीय युक्ति जिसमें थायरिस्टर और ट्रांजिस्टर के संयुक्त गुण पाए जाते हैं वो कौन सा है? तो वो रहता है आपका जीटीओ। तो यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। Device with a negative resistance field is, वह युक्त जिसमें ऋणात्मक प्रतिरोध क्षेत्र पाया जाता है वह कौन सा होता है? तो ये रहता है आपका यूजेटी। तो यूजेटी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि arrange the following in descending order according to their operational speed. S C R power B J T I G B T power MOSFET संचालन की गति के अनुसार सही घटता हुआ क्रम क्या है? तो इसका जो सही घटता हुआ क्रम है वो आपका है power MOSFET, I G B T, power B J T और एस सी आर होता है। बाईस नंबर क्वेश्चन है, which of the following gate are universal gate. कौन सा यूनिवर्सल गेट होता है? तो जो नार और नैंड जो गेट होता है यही आपका यूनिवर्सल गेट है। अब तेईस नंबर क्वेश्चन है, फ्लिप फ्लॉप is a. तो फ्लिप फ्लॉप जो होता है यह क्या होता है हमारा एक बिट स्टोरेज सेल होता है। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि binary number obtained by multiplication of one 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 and one zero one is. Binary संख्या एक सौ ग्यारह एक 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 तथा एक जीरो एक को गुणा करने पर प्राप्त संख्या क्या होगी? तो इसका जो प्राप्त संख्या आएगा वह आपका ये ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा, इसे आप लोग देख लीजिएगा। What is the shape of stator. Stator की संरचना क्या होती है? तो रिंग शेप के होती है, यानी कि वलयाकार होती है स्टेटर की संरचना। Tension in brushes of DC generator is quite important for its working while excess tension in brushes causes. एक डीसी जनरेटर में ब्रश का तनाव उसके कार्य के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। अतिरिक्त ब्रश तनाव से क्या होता है? तो इससे क्या होता है कि over heating of commutator and surface wear out, दिक् परिवर्तक अतितप्त होगा और सतह घिस जाएगी। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, emitter base junction is forward bias in. उत्सर्जक आधार संधि में अग्रवर्ती वायरिंग होती है? तो यहाँ पर जो होती है वो रहता है आपका सेचुरेशन मोड। तो सेचुरेशन मोड यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन कि transistor can not be used as, transistor किस रूप में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है? तो कैपेसिटर के रूप में ट्रांजिस्टर को हम लोग यूज नहीं कर सकते हैं। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है both current gain and voltage gain is more than unity in, धारा लाभ तथा विभव लाभ दोनों इकाई में अधिक कौन होते हैं? इसमें जो होता है वह होता है ईवी कॉन्फ़िगरेशन, यानी कि E C sorry C E configuration, यानी कि सीई विन्यास में होता है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यही सब कुछ दिया गया है उसके बारे में, आप अपना वीडियो पॉज करके देख लीजिएगा। तीस नंबर क्वेश्चन है which of the following is not a type of integrated circuit, यानी कि कौन सा आईसी नहीं है। तो देखिए एकीकृत सर्किट का एक प्रकार जो नहीं है वह आपका है टेट्रालिथिक्स इंटीग्रेटेड सर्किट, यही जो होता है ये आपका आईसी का एक प्रकार नहीं है। A U J T has terminal, U J T के पास कितने टर्मिनल होते हैं? तो तीन टर्मिनल होते हैं। कौन कौन से हैं यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। Outer most part of DC machine is yoke, for low capacity machine it is made up. DC machine का सबसे बाहरी भाग योक होता है, कम दक्षता की मशीन हेतु ये किसका बना होता है? तो यह कास्ट आयरन का बनाया जाता है। तैंतीस number question, in a separately excited generator, एक विलगित उत्तेजित जनरेटर में क्या होता है? तो एक विलगित उत्तेजित जनरेटर में क्या होता है आपका कि field winding is excited by an external DC source, यानी कि क्षेत्र वाइंडिंग को बाय डीसी सोर्स से उत्तेजित किया जाता है। यहाँ पर इसका ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब है चौंतीस नंबर का question, in order to protect transformer from eddy current losses core are made up of. Transformer को एडी करंट क्षय से रक्षित करने के लिए कोर को किससे बनाया जाना चाहिए? तो सॉफ्ट आयरन का बना, यानी कि सॉफ्ट आयरन यहाँ पर मृदु लोहा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। Which of the following is not a speed control mechanism for DC motor, निम्न में से कौन सी डीसी मोटर की गति नियंत्रक प्रक्रिया नहीं है? तो डीसी नियंत्रण प्रक्रिया जो नहीं होती है वह आपका फील्ड कंट्रोलर है। Which of the following statement is correct regarding a step up transformer, step up transformer के लिए कौन सी कथन सही है? तो एन एस का मान एन पी से ज़्यादा होता है, यानी कि जो ये हो गया आपका। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, if the supply terminal of a DC motor are interchanged then, अगर एक डीसी के सप्लाई टर्मिनल को आपस में बदल दिया जाए तो क्या होगा? कह रहा है कि चक्रण की जो दिशा होगी वह अपरिवर्तित, यानी कि कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी कि direction of rotation remains unchange, कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
Generator used in arc welding is, arc welding में कौन सा जनरेटर यूज किया जाता है? तो आर्क वेल्डिंग में हम लोग DC compound differential generator use करते हैं। तो अड़तीस का यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब है थर्टी नाइन नंबर का question, the type of motor generally used in the transport vehicle is, परिवहन वाहनों में सामान्यतः प्रयोग होने वाली मोटर कौन सी होती है? जिसमें जो मोटर यूज किया जाता है वह आपका डीसी सीरीज मोटर यूज किया जाता है। यहाँ पर इसका ये आंसर करेक्ट हो जाएगा, डीसी सीरीज मोटर। चालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है what is the function of stator used in DC motor. DC motor के साथ प्रयुक्त स्टार्टर का कार्य क्या है? तो इसका जो कार्य होता है वो होता है to limit the starting current, starting current को सीमित करना होता है। Reverse EMF at the starting of DC motor is, DC motor में स्टार्टिंग के सम, समय रिवर्स ईएमएफ कितना होता है? तो वह जीरो होता है। बयालीस नंबर क्वेश्चन है शॉर्ट सर्किट टेस्ट डिटरमाइंस, तो शॉर्ट सर्किट टेस्ट जो डिटरमाइन करता है यह कॉपर लॉस को बताता है। Noise factor for an ideal amplifier is, आदर्श प्रवर्धक का शोर गुणांक कितना होता है? तो इसका जो होता है वह होता है जीरो डेसिबल अगर आदर्श है तो। Which of the following is the most expensive coupling, तो एक्सपेंसिव कपलिंग सबसे महंगा कपलिंग कौन सा होता है? तो ट्रांसफार्मर जो कपलिंग होता है वह सबसे महंगा होता है। इसके बाद पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है in a four pole DC machine, तो एक चतुर्थ पोल डीसी मशीन में क्या होता है? तो alternator pole are north and south, वैकल्पिक पोल उत्तर व दक्षिण होते हैं। What does PVC stands for, तो पीवीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो पॉलीविनाइल क्लोराइड होता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर दिख रहा है polyvinyl chloride. Forty seven number question है brushes of DC machine are made of, DC machine के ब्रश किसके बने होते हैं? तो कार्बन के बनाए जाते हैं डीसी मशीन के ब्रश। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है by looking at which part of the motor it can be easily confirm that a particular motor is DC motor. कोई डीसी मोटर है या मोटर के किस भाग को देखकर पता किया जाएगा? तो यह पता किया जाता है कम्यूटेटर के द्वारा। तो यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। उनचास number question, in DC machine fractional pitch winding is used, एक डीसी मशीन में भिन्नात्मक पिच कुंडली किसका प्रयोग किया जाता है? To reduce the sparking, sparking को कम करने के लिए यूज करते हैं। पचास number question, small DC motor up to five HP usually have, ये पाँच एच पी तक की डीसी मोटर में सामान्यतः क्या होता है? तो दो पोल्स होते हैं। Which of the following is not necessary the advantage of DC motor over AC motor, इनमें से क्या आवश्यक रूप से डीसी मोटर का एसी मोटर की तुलना में लाभ नहीं है? तो ये जो लाभ नहीं होता है ये रहता है आपका लो कॉस्ट, कम लागत।
DC shunt motor are used for driving. DC shunt motor का प्रयोग किसके संचालन में किया जाता है? तो डीसी शंट मोटर का यूज हम लोग किसके लिए करते हैं? तो यह मशीनिंग, मशीन टूल के लिए करते हैं। The speed of a series motor at no load is, no load पर सीरीज मोटर की चाल कितनी होती है? तो अनंत होती है, infinite. In a DC motor if the back EMF is absent, तो यदि डीसी मोटर में बैक ईएमएफ अनुपस्थित है, एब्सेंट है, तो क्या होगा? तो motor will be run, motor चल जाएगी। पचपन नंबर क्वेश्चन है, which of the following can be used for controlling the speed of a DC motor. DC motor की गति को नियंत्रित करने हेतु किसका प्रयोग करते हैं? तो थायरिस्टर का यूज हम लोग डीसी मोटर की गति को नियंत्रित करने के लिए करते हैं। When a motor is switched on the rotor frequency is, जब एक मोटर को चालू किया जाता है तब घूर्णक की आवृत्ति क्या होती है? तो घूर्णक की जो आवृत्ति होती है सेम एज सप्लाई फ्रीक्वेंसी होती है। Commonly used AC motor for industrial application is, औद्योगिक अनुप्रयोग हेतु सामान्य तौर पर प्रयोग होने वाली एसी मोटर कौन सी होती है? तो थ्री फेज इंडक्शन मोटर होती है। In the slip of the rotor of an induction motor is halved the value of rotor reactance becomes, यदि एक प्रेरणा मोटर की घूर्णक की स्लिप आधी हो जाए तो घूर्णक का रिएक्टेंस कितना हो जाएगा? तो यह डबल हो जाएगा। व्याख्या आप लोग देख सकते हैं। 59 नंबर क्वेश्चन है, the induction motor will run at synchronous speed if it is run. प्रेरण मोटर तुल्यकालिक मोटर पर चलेगी जब वह क्या हो? तो देखिए जब यह कब होती है आपका, जब क्या हो कि विथ इंजेक्टेड ईएमएफ यानी कि प्रवेश ईएमएफ के साथ होता है। 60 नंबर क्वेश्चन है, in order to increase the EMF of an alternator, किसी अल्टरनेटर की ईएमएफ बढ़ानी हो तो क्या की जाती है? तो अगर आपको ईएमएफ बढ़ाना है अल्टरनेटर का तो किया जाता है कि field is increased by creeping sorry keeping field regulated, यानी कि फील्ड को रेगुलेट करके फ्लक्स को हम लोग बढ़ाते हैं। इकसठ नंबर क्वेश्चन है, value of a pole pitch when provided with 84 armature conductor and 6 pole is, जब आर्मेचर चालकों की संख्या चौरासी तथा पोलों की संख्या छः हो तो पोल पिच का मान कितना होता है? तो पोल पिच का मान जो होता है वह आपका चौदह होता है। तो यहाँ पर इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। बासठ नंबर क्वेश्चन करें, the value of commutator pitch YC in triple X lap winding is, triple X lap winding में कम्यूटेटर पिच वाईसी का मान क्या होता है? तो यह तीन होता है। तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, what do we call a winding when the end of a coil are joined to a commutator bar at a distance of one pole pitch. यदि एक कॉइल के सिरों को कम्यूटेटर बार पर एक पोल पिच की दूरी पर जोड़ा जाए तो इस वाइंडिंग को हम लोग क्या कहते हैं? तो इस वाइंडिंग को हम लोग कहते हैं वेव वाइंडिंग। तो wave winding option number B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
चौंसठ नंबर क्वेश्चन है, the process of joining end of a coil on a commutator segment is called. Coil के सिरों को कम्यूटेटर सेगमेंट पर जोड़ने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो हम लोग इसे कॉइल कनेक्शन कहते हैं। Suspension type resistor are connected in, झूला रूपी विद्युत रोधक किस क्रम में लगे होते हैं? तो झूला रूपी विद्युत रोधक जो लगे होते हैं यह सीरीज में लगाए जाते हैं। तो यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। Specific gravity of aluminium is, aluminium को जो स्पेसिफिक ग्रेविटी कितना होता है? तो दो दशमलव सात ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होता है। सिक्सटी सेवन नंबर क्वेश्चन है, paper used in insulator of cable is, cable के विद्युत रोधन में प्रयुक्त पेपर कौन सा होता है? तो इम्प्रिग्नेटेड पेपर हम लोग यूज करते हैं केबल के विद्युत रोधन में। Which of the following is added to rubber in vulcanization process, तो वल्कनाइजेशन प्रक्रिया में, में रबर में क्या मिलाया जाता है? तो हम लोग सल्फर मिलाते हैं वल्कनाइजेशन प्रोसेस में। Sixty nine number question, which of the following technique is used for energy production at low low heads, कम विभव पर शक्ति उत्पादन के लिए निम्न में से किस प्रणाली का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए हम लोग रिंग मेन डिस्ट्रीब्यूशन टेक्निक यानी कि रिंग मेन वितरण प्रणाली का यूज हम लोग करते हैं। सत्तर number question, which of the following is not a function of switch gear, निम्न में से कौन सा स्विच गियर का गुण नहीं है? तो प्रोविजन फॉर सेल्फ कंट्रोल यह है आपका स्विच गियर का गुण नहीं है। Which of the following is false regarding power transistor, तो पावर ट्रांजिस्टर के लिए कौन सा कथन गलत है आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए जो कथन गलत है यह आपका गलत कथन है कि its composition is like normal transistor, यानी कि इसकी संरचना सामान्य ट्रांजिस्टर के समान होती है, यही आपका गलत कथन है। Identify the circuit shown in figure below, तो ये कौन सा फिगर है आपको बताना है। तो ये जो फिगर आपको दिख रहा है ये फिगर है आपका लैडर सर्किट का, यानी कि जीने का परिपथ है। तो लैडर सर्किट जीने का परिपथ है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ये जो फिगर है ये कौन सा फिगर है? तो देखिए यहाँ पर ये जो फिगर दर्शाया गया है ये आपका है P sorry N P N transistor, तो ऑप्शन नंबर भी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा N P N transistor. Which of the following is not a non conventional energy source, निम्न में से कौन गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत नहीं है? तो वह आपका नेचुरल गैस है, आपका गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत नहीं है। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि thimble are used at, thimbles का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो वेरी हाई वोल्टेज के लिए, यानी कि अति उच्च विभव के लिए हम लोग थिम्बल्स का प्रयोग करते हैं। दोस्तों यहाँ पर ये हमारा टेक्निकल क्वेश्चन हो गया। बाकी हमारे जो 25 क्वेश्चन आते हैं नॉन टेक्निकल का, तो ये सभी चाहे वो फिटर के हो, चाहे टर्नर हो, मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रीशियन हो, इलेक्ट्रॉनिक्स हो, सभी के लिए सेम होता है। लेकिन क्या है कि हमने पहले ही फिटर का वीडियो बना दिया था नॉन टेक्निकल का, तो जिसका लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो इलेक्ट्रॉनिक्स हो या इलेक्ट्रीशियन हो तो उसमें भी वही पेपर है, सेम टू सेम आया था, तो उसको हमने एक अलग से वीडियो बना के रख दिया था ताकि हमें बार बार वीडियो ना बनाना पड़े। हमेशा 25 क्वेश्चन का बार बार हम हमें बनाने के लिए दिक्कत होता था, तो इसलिए क्या है कि लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो आप लोग यहाँ से छिहत्तर से लेकर सौ तक का क्वेश्चन जो आपका नॉन टेक पोर्शन होता है वहाँ से आप कवर कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, हालांकि वो उसमें फिटर उटर लिखा है लेकिन वो भी आपके हिट रेट का है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.